नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आज हम बात करने जा रहे हैं अच्छी सेहत और लंबी उम्र के अचूक उपाय के बारे में। So before I start my video I would request you to please like, subscribe and share my channel. Please don't forget to press the bell icon and give your suggestion for future videos. और जैसे कि हम आप स्क्रीन में देख रहे हैं कि हम लोग कंसल्टेंसी देते हैं, तो आपको किसी भी प्रकार की कोई भी कंसल्टेंसी चाहिए तो आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हैं और उसके लिए नंबर नीचे दिए गए हैं। और हम लोग ऑनलाइन क्लासेस भी देते हैं for astrology, basic astrology, advance astrology, numerology, Lo Shu grid and Vastu के लिए। तो अगर आपका कोई इंटरेस्ट हो सीखने के लिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, नीचे नंबर दिए गए हैं। अब हम बात करते हैं हेल्थ के बारे में। सो Good Health बूस्टर की यहाँ बात हो रही है। तो जो पावरफुल मेथड्स हैं टू कीप Good Health वो मैं आपको बता रहा हूँ। बाय रीडिंग Durga Kavach, सबसे पहला जो है उनकी अब नया साल हिंदुओं का स्टार्ट हो गया है, हो रहा है थर्टीन्थ अप्रैल से, और साथ में चैत्र नवरात्रि भी स्टार्ट हो रहे हैं। सो uh, मैं स्टार्ट इसी से कर रहा हूँ कि by reading Durga Kavach, second है by reading Hanuman Chalisa and Bajrang Ban, third है good balance between Surya Nadi and Chandra Nadi, fourth है बाय ड्रिंकिंग Charged Water, फिर फिफ्थ है by meditating meditating and reading और लिसनिंग पावरफुल मंत्रा, और लास्ट में है आपका सिक्स जो है वो है by burning camphor, Kapoor, cloves जिसको Loung बोलते हैं, और कार्डिमम जिसको इलायची बोलते हैं। तो इसके द्वारा जो है हम अब ये पावरफुल मेथड्स हैं टू कीप Good Health. तो इसको हम एक एक करके जो है आगे हम इसको मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। तो ये जो बेसिकली ये जैसे हमने नीचे नोट लिखा हुआ है कि किसी की हेल्थ मान लो कोई ख़राब चल रही है, तो ये जो हमने मेथड लिखे हैं ये एक तरह से बूस्टर का काम करते हैं। तो आप जो मेडिसिन वगैरह ले रहे हैं, ठीक है, तो वो आप अपना उसको तो कंटिन्यू करना ही है, बट जो हमने ऊपर मेथड बताए हैं ये आप आपके लिए जो है एक तरह से कहते हैं Good Health बूस्टर की तरह काम करते हैं। तो ये आपको सपोर्ट करेंगे, ठीक है। और जो भी आज के टाइम में जो भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं तो उस हिसाब से जो गवर्नमेंट की इंस्ट्रक्शन है वो आपको जो है टाइम टू टाइम जो गवर्नमेंट देती है वो हम हमको तो सबको माननी चाहिए, ठीक है ना। तो उस पर तो कोई भी हमें केयरलेसनेस नहीं दिखानी है, ठीक है। सो अब हम बात करते हैं, पहले हमने बात की थी रीडिंग Durga Kavach.
तो जैसे मैंने लिखा हुआ है thirteen April is beginning of Hindu new year and Chaitra Navratras. So ये अब स्टार्ट होने जा रहा है। सो इसमें जैसे लोग जो हैं पीपल वर्शिप माँ नवदुर्गा एंड रीड सप्तशती दुर्गा पाठ। तो सभी लोग जो हैं जो इन दिनों में जो है सप्तशती दुर्गा का पाठ करते हैं, है ना। तो उसमें there is one Durga Kavach पाठ in the beginning which one should read on regular basis every day. So it gives lot of strength, good health and long life. तो इसके अंदर स्टार्टिंग में एक Durga Kavach का पाठ होता है। तो अगर आप ये पढ़ते हैं, मतलब इवन जो भी नवरात्रा चल रहे हैं इसमें तो पढ़ना ही है, अगर आगे भी आप इसको कंटिन्यू करते हो, क्योंकि इसके अंदर जो है बॉडी के एक एक पार्ट को जो है इसमें कवर किया गया है, सर से लेके पाँव तक जो है एक एक पार्ट का जो है इसमें एक तरह से कवच बनाया गया है। और अगर आप इसको पढ़ते हैं रेगुलरली तो डेफिनेटली ये जो है आपको हेल्प करेगा for a good strength you know and for good health and long life. तो मेरा जो रिकमेंडेशन है ये आपको जो है Durga Kavach जो है ये ज़रूर पढ़ना चाहिए ऑन अ डेली बेसिस, ठीक है। ऐसे ही सेकंड हमने बात की है reading Hanuman Chalisa and Bajrang Ban. So Bajrang Bali is one is one of the deity who is immortal and having Asht Siddhi and nine Nidhis. तो जैसे आपने uh, uh, सुना ही होगा, अष्ट सिद्धि नवनिधि के दाता अश्वधि जानकी माता। तो हनुमान जी के पास जो हैं अष्ट सिद्धियाँ भी हैं और साथ में नव निधिज भी हैं। तो साथ में ही listen to the problem of their devotees and resolve it at the earliest in Kalyug as mentioned in Puranas. Hanuman ji जो हैं एक तो इनको अमरता का वरदान मिला हुआ है, क्योंकि ये चारों युग में जो है ये इनको जो है अमरता का वरदान मिला हुआ है भगवान श्री राम से और माता श्री सीता से जो है इनको ये वरदान मिला हुआ है। तो इसके बेस पे जो है मतलब ये आपके जो जो भी प्रॉब्लम्स हैं डिवोटीज़ की वो सुनते हैं और साथ में इमीडिएटली जो है इसको रिजॉल्व करते हैं। तो ये काफ़ी इफेक्टिव जो है मेथड है, ठीक है ना। तो ये आपको फॉलो करना चाहिए। If you read और listen Hanuman Chalisa and Bajrang Ban, it will give relief from serious diseases, give long life, physical strength and courage. तो कहने का मतलब यह है कि ये जैसे मैंने बोला कि ये बूस्टर का काम करते हैं। जैसे आप जो कोई कोई इंसान अगर बीमार चल रहा है तो वो तो उसको जो मेडिसिन प्रिस्क्राइब की गई हैं वो तो उसको लेना ही है, बट एट द सेम अगर इस तरह का कोई पाठ करता है बजरंगबली का और बजरंग बाण करता है तो उससे ये सपोर्ट मिलती है, मतलब ये it will help To to get relief from serious disease and give long life, physical strength and courage. Also give relief from many doshas. जो कुंडली के अंदर uh, दोषाज होते हैं, जैसे मंगल दोष है या शनि की साढ़े साती चल रही है या ढैया चल रहा है या कोई कालसर्प दोष बन रहा है कुंडली के अंदर, तो इसके अंदर भी जो है अगर आप हनुमान चालीसा या बजरंग बाण पढ़ते हैं तो ये काफ़ी हेल्प करता है to eliminate this kind of doshas. मंगल दोष, शनि साढ़े साती और ढैया, कालसर्प दोष, ये इनको भी जो है एलिमिनेट करते हैं। तो काफ़ी मतलब ये एक पावरफुल मेथड है, ठीक है। And you need to read both, अगर आप दोनों पढ़ते हैं Hanuman Chalisa and Bajrang Ban in the evening, ये आपको छः बजे के बाद ही पढ़ने चाहिए और बेस्ट टाइम जो है वो है six P M to seven P M. इसमें हमने ये भी लिखा कि रीड चालीसा अंडर बरगद और पीपल ट्री। अगर आप इसमें पढ़ते हैं बरगद ट्री के नीचे या पीपल ट्री के नीचे पढ़ते हैं, specially on Tuesday and Saturday Saturday और साथ में आप वहाँ पर दिया भी जलाते हैं, लाइट दिया ऑल्सो, तो ये एक Long life का जो है आपको हेल्प करता है, क्योंकि दोनों जो ट्री हैं काफ़ी इसमें महानता बहुत है इंडिया के अंदर। तो ये बरगद का ट्री और जो पीपल का ट्री है ये एक Long life को रिप्रेजेंट करते हैं। अगर आप इसके नीचे पढ़ते हैं हनुमान चालीसा और वो बजरंग बाण, तो ये आपको और ज़्यादा हेल्प करेंगे to get rid of you know diseases and and it will give you long life and you know physical strength and courage. तो ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट और एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग टूल है, इसको जो है आपको डेली करना चाहिए, ये मेरा रिकमेंडेशन है। थर्ड है जैसे कि बैलेंसिंग सूर्य नाड़ी और चंद्र नाड़ी। ये क्या होती है सूर्य नाड़ी चंद्र नाड़ी? जो हम breath which we take from our right nostril, जो हम अपने राइट नॉस्ट्रिल से सांस लेते हैं, वो uh, जो है वो रिप्रेजेंट करता है सूर्य नाड़ी को, एंड फ्रॉम लेफ्ट नॉस्ट्रिल जो है वो होती है चंद्र नाड़ी। सो, इन दोनों के बीच में एक बैलेंस होना चाहिए, there should be a balance between them. Surya nadi keeps the person physically active. जो सूर्य नाड़ी जो काम करती है वो काम करती है फिजिकली एक्टिव रखने के लिए पर्सन को, ठीक है। और जो चंद्र नाड़ी है वो it gives strength to the mind, तो वो माइंड को जो है स्ट्रेंथ देती है। तो ये दोनों चीज़ें इंपॉर्टेंट है, है ना। माइंड भी स्ट्रांग होना चाहिए, साथ में फिजिकली भी इंसान को एक्टिव होना चाहिए। तो दोनों का अगर हम बैलेंस मेंटेन रखते हैं तो ये काफ़ी हेल्पफुल होता है। तो उसके लिए अनुलोम विलोम एक जो एक विधि है, ठीक है ना, तो वो अगर हम इसको करते हैं प्रॉपरली, डेली करते हैं सुबह उठ के, तो वो भी आपको जो है काफ़ी हेल्प करता है। So it helps maintaining balance between both and helps in improving health and gives long life. और uh, अगर नॉर्मली भी किसी को, अगर आप कोई फिजिकली आप अगर लो फील कर रहे हैं तो इसमें if someone feels physically low he should breathe in from right nostril, मतलब राइट नॉस्ट्रिल से वो अगर सांस लेते हैं और उसको जो छोड़ते हैं इसको and breathe out from breathe out from left nostril and repeat it for minimum five to ten times. अगर वो uh, एक ही मतलब राइट राइट नॉस्ट्रिल से सांस लेते हैं और लेफ्ट से छोड़ते हैं, है ना, राइट हो गया ना अपना सूर्य नाड़ी और लेफ्ट हो गया चंद्र नाड़ी, तो सूर्य नाड़ी से सांस ले रहे हैं और चंद्र नाड़ी से छोड़ रहे हैं। ये अगर पाँच से दस टाइम विधि को करते हैं तो उनसे जो है इनका जो अगर अगर फिजिकली लो फील कर रहे हैं तो वो फील करेंगे कि फिजिकली वो एक्टिव अपने आप को फील करेंगे। ऐसे ही इनकेस किसी को अगर कोई स्लीपिंग प्रॉब्लम, मतलब कि नींद नहीं आ रही है या कोई हेडेक हो रही है या कुछ इरिटेशन है, है ना, तो उनको फिर ये उल्टा विधि करनी है। इनको जो है लेफ्ट नॉस्ट्रिल जिसको हम चंद्रनाड़ी बोलते हैं, वहाँ से सांस लेना है और छोड़ना है राइट से, जो सूर्य नाड़ी से छोड़ना है। और ये मेथड जो है फाइव टू टेन टाइम्स अगर रिपीट करते हैं तो होपफुली जो है इनको थोड़ा सा रिलीफ जो है हेडेक से और इरिटेशन से, है ना, वो रिलीफ मिलेगा और नींद भी इनको अच्छी आएगी। तो ये सूर्य नाड़ी और चंद्र नाड़ी जो है ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, ठीक है। तो ये भी एक मतलब जो है अगर आप इसको मेंटेन रखते हैं, डेली अगर प्रैक्टिस करते हैं तो ये भी आपका जो है हेल्थ को इम्प्रूव करती है और it gives Long life also, ठीक है। ऐसे ही फोर्थ मेथड है कि अगर हम uh, जो वाटर है उसको चार्ज करते हैं, उसका क्या उसका विधि है, our body has approximately sixty percent of water, ये तो आप जानते ही हैं। सो, इसमें क्या करना है कि if we take a glass of water and give positive thought by seeing the water continuously, अगर आप पॉजिटिव थॉट देते हैं और वाटर को देखते हुए, कहने का मतलब है कि वाटर अपने पानी एक ग्लास भर लिया और उसके उसको देखते हुए आप एक पॉजिटिव थॉट दे रहे हैं, जैसे कि हमने लिखा हुआ कि I am powerful, तो अगर आप सेवन टाइम बोलते हैं I am powerful, I am powerful, I am powerful, तो ऐसे सेवन टाइम बोलेंगे। या फिर सेकंड हमने लिखा ना I am healthy, I am healthy, I am healthy, या फिर I am happy, I am happy, I am happy, ऐसे सेवन टाइम्स बोलते हैं। I am I am the best, I am the best, I am satisfied. तो ये अगर आप एफर्मेशंस बोलते हैं पानी में देखते हुए, तो जो पानी जो वाटर है वो एक तरह से चार्ज हो जाता है, मतलब वो पॉजिटिव जो थॉट आपने दिया उसके अंदर, तो वो पॉजिटिविटी उसके अंदर पानी के अंदर आ गई। और जैसे कि हमने लिखा ना कि बॉडी के अंदर सिक्सटी परसेंट वाटर होता है, और वो जब आप पानी पीते हैं तो वो वाटर जो है पॉजिटिव थॉट वाला वो आपकी बॉडी के वाटर के अंदर मिक्स होता है।
और आपके अंदर जो है एक पॉजिटिविटी आनी शुरू हो जाती है। और जैसे सिक्स देखा है thanking God for everything है ना गिवन टू you जो गॉड ने आपको दिया उसके लिए आप थैंक्स कर रहे हैं। तो अगर आप ये पॉजिटिव इन्फॉर्मेशन पानी में देखते बोलते हैं तो पानी जो जो है चार्ज होके आपके लिए एक तरह से मेडिसिन का काम करता है है ना? ये आपके लिए एक तरह से बूस्टर का काम करता है। तो वो जब आप ये करते हैं तो then drink water you will feel powerful healthy happy satisfied and it will lead to a long life तो ये भी एक बहुत ही पावरफुल मेथड ये आपको सुनने में शायद लग रहा होगा कि बड़ा मतलब नॉर्मल सा वो है, लेकिन अगर अगर आप जब ये करेंगे मेथड को और डेली करते हैं आप तो it will definitely you know give you power and you know you will feel happy and satisfied तो ये एक फोर्थ मेथड है। इसके बाद हम बात करते हैं पावरफुल मंत्रास। तो मैंने जो यहाँ पर मंत्रस लिखे हैं वो वैसे तो बहुत सारे हिंदुओं में पता ही आपको बहुत सारे मंत्र हैं, लेकिन for health point of view एक तो जैसे जैसे हम मेडिटेशन करते हैं मॉर्निंग में उठ के तो ओम साउंड जो होता है वो काफ़ी हेल्प करता है। तो ओम जो है जैसे आप या तो अपने मतलब बोल भी सकते हैं या फिर आप ऐसा कोई म्यूज़िक लगा लें ओम का, तो ये भी एक आपको जो है आपके माइंड को काफ़ी रिलीव करेगा। तो अगर आपका माइंड रिलीव होगा तो या आपका माइंड पावरफुल होगा तो डेफिनेटली जो है वो आपका जो है उस पर फिजिकली भी आपको वो चीज़ इम्पैक्ट करेगी, है ना। तो जैसे हम पहले तो हम थॉट ही होता है ना, अगर हमारे थॉट पॉजिटिव हो जाते हैं तो नेचुरली हमारे एक्शन भी पॉजिटिव हो जाएंगे ना। तो उसके लिए जो है ये ओम जो साउंड है ये काफ़ी हेल्प करता है, ठीक है। तो आपको मेडिटेशन के अंदर भी, आपका ध्यान के अंदर भी काफ़ी जो है ये चीज़ें हेल्प करती हैं। और सेकंड होता है महामृत्युंजय मंत्र, जो आपको पता ही है, तो वो भी आपको जो है काफ़ी जो है हेल्प करता है, जिसमें बोलते हैं ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्युर्मुक्षीय मामृतात् ओम। तो अगर आप ये इसका पाठ करते हैं या 108 की माला करते हैं, या आप इसका जैसे हमने बोला कि ओम का आप म्यूज़िक लगा लें, या इसका भी आप लगा जो है अपने म्यूज़िक सिस्टम में जो है इसको लगा सकते हैं और उसको सुन सकते हैं। तो ये भी आपके जो घर के जो एनवायरनमेंट को है काफ़ी पॉजिटिव करेगा और नेचुरली आपकी बॉडी को तो नेचुरली इफेक्ट करेगा करेगा। तो ये भी एक बहुत ही पावरफुल मंत्र है, ये तो आपने पहले भी सुना ही होगा। और तीसरा है गायत्री मंत्र, ये जो हम बोलते हैं ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। तो इसका भी जो है आप या तो 108 की माला कर सकते हैं, या फिर आप जो है इसका भी एक जो है साउंड सुन सकते हैं। तो ये भी जो है आपको काफ़ी हेल्प करेगा। आपके क्या बोलते हैं, आपकी बॉडी के लिए तो अच्छा है, आपके माइंड के लिए अच्छा है और घर के जो एनवायरनमेंट को भी जो है काफ़ी पॉजिटिव करता है। तो ओवरऑल सभी जो फैमिली मेंबर्स है उनकी जो हेल्थ को भी ये काफ़ी पॉजिटिव इम्पैक्ट करेगा। और फोर्थ है शांति पाठ। तो शांति का अगर पाठ करते हैं तो वो भी घर के एनवायरनमेंट के अंदर काफ़ी जो है हेल्पफुल करता है। इसमें हमने वो साथ में दिया ही। तो ये अगर आप ये इन चीज़ों का अगर आप मंत्र का और इनका पाठ करते हैं तो ये डेफिनेटली ये भी प्रूवन है, ये डेफिनेटली जो है आपको बहुत हेल्प करते हैं, सपोर्ट करते हैं, एक तरह से आपके जो है हेल्थ का हेल्थ बूस्टर की तरह काम करते हैं। तो ये आपको मैंने बताए हैं पांच। और सिक्स है पॉजिटिव एनवायरनमेंट, ये भी होता है अगर आप बाय Burning कैम्फर जिसको हम बोलते हैं कपूर बोलते हैं, क्लोव्स जिसको हम Loung बोलते हैं, और कार्डमम जिसको हम Ilaichi बोलते हैं, अगर आप ये तीनों चीज़ें जो हैं एक साथ जलाते हैं, ठीक है, और इसको पूरे घर के अंदर आप इसको जो है जलाने के बाद इसको पूरे घर के अंदर आप घुमाएं तो उससे जो जितनी भी घर की जो नेगेटिव एनर्जीज हैं, है ना, वो सब समाप्त होती हैं, ख़त्म होती हैं और it will create a positive environment at home and give good health. तो ये एक बहुत ही पावरफुल ये एक मेथड है कि अगर आप Ilaichi को, Loung को और कपूर को जला के और पूरे घर के अंदर आप इसको करते हैं तो काफ़ी ये एक पॉजिटिव रिजल्ट देता है आपके घर की जो, ये तो मतलब प्रूवन है, ये जो घर की जो भी नेगेटिव एनर्जीज होती हैं वो उसको तो ये रिमूव इमीडिएटली कर देता है। साथ में कोई भी कहीं पर भी कोई वास्तु दोष अगर होता है, इट रिमूव्स वास्तु दोष आल्सो। तो ये काफ़ी एक पावरफुल मेथड है ये। और अगर कोई घर में कोई बीमार व्यक्ति अगर है भी तो उसका भी जो है जो है रिकवरी में ये सपोर्ट करता है, रिकवरी जो है इसमें फास्ट होती है, help person recover fast if suffering from any disease. तो ये जो हमने बताए हैं कि छः तरह के जो बताए हैं ये एक तरह से हेल्थ बूस्टर हैं, ठीक है ना। जैसे हमने पहले कहा कि आप जो डॉक्टर ने मेडिसिन प्रिस्क्राइब की है वो तो आपको लेना ही लेना है, और भी जो गवर्नमेंट के जो भी रूल्स हैं, जैसे हमें आज के टाइम में जो चल रहा है कि आपको मास्क पहनना है, आपको हाथ धोना है ना, और डिस्टेंस मेंटेन करना है, वो तो गवर्नमेंट जो टाइम टू टाइम जो है इंस्ट्रक्शन देती है वो तो हमें फॉलो करना ही करना है। लेकिन जो हमने जो भी छः मेथड बताए हैं ये आपको एक तरह से आपकी हेल्थ बूस्टर की तरह आपको काम करते हैं, आपको सपोर्ट करेंगे काफ़ी हद तक, तो रिकवर फास्ट करने के लिए ना, और आपको एक स्ट्रेंथ देने के लिए। सो, ये मेरा पर्पस बताने का आपको। I hope ये आपको जो uh, मैंने बताया आपको काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए रहेगा। So thanks for watching video and please like, subscribe and share my channel. Please don't forget to press the bell icon and give your suggestion for future video. Thank you very much.